Hello everyone, welcome back.
일어나. 일어나라고!
University में पढ़ने वाली सन वो एक बॉय को शुरू से ही लाइक करती है। फर्स्ट ईयर से वो उसे प्रपोज कर रही है, पर शायद हमारे सेकंड मेल लीड इस लड़की को लिफ्ट नहीं कराना चाहता। टाइम दौड़ता है, सन वो अपनी फीलिंग शेयर करने से बाज नहीं आती, पर वो बिन उसे हर मर्तबा ना कहता है। दोनों ग्रेजुएट होते हैं। किस्मत से सनवू को जॉब वहीं मिलती है जहां वो बिन जॉब कर रहा है। उसे वहां देख के वो बहुत खुश फील कर रही है, पर वो बिन उसे वहां देख के सैड सा हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि ये लड़की काफ़ी सालों से उसके पीछे पड़ी हुई है। वो उसे बहुत सुनाता है और कहता है कि यहाँ किसी को मत बताओ कि हम एक दूसरे को जानते हैं। दर्द भरे अल्फाज सुन के सनवू गमगीन होती है और सोने से पहले विश मांगती है कि किसी तरह वो बिन उसे लाइक करे और हम एक हो जाएं। पूरी रात सनवू को ड्रीम में वो बिन दिखाई देता है, पर आधी रात को एक चमत्कार होता है। वो ऐसे कि अचानक से एक एंजल आके उसके घर में घुसता है। सनवू समझ नहीं पाती कि आखिर ये कौन सा बला आया है उसके घर। वो घुसपैठिया को पुलिस स्टेशन ले जाती है और उनको कहती है कि इसके खिलाफ एक्शन ले और जेल में बंद करे। एंजल जी चैंग वुक अपने पावर्स को यूज़ करता है और ऑफिसर को प्रूफ करता है कि वो दोनों कपल्स हैं, वो खुद प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं। ये बातें सुन के सनवू भड़क जाती है, पर एंजल चैंग सही टाइम पे उसकी आवाज़ को फ्रीज करता है, जिसकी वजह से वो कुछ कह नहीं पाती। एंजल उसे पुलिस स्टेशन से ले जाता है। सनमू डर सी जाती है और अपने घर पहुंच के दरवाजे और खिड़कियों को लॉक करने में लग जाती है ताकि बहरूपिया उसे परेशान ना करे, पर शायद उसे आइडिया नहीं कि उसका पाला एक रियल एंजल से पड़ा है। एंजल चैंग फिर से उसके सामने आता है। सनमू डर जाती है, पर एंजल कहता है कि अबे भोली लड़की, विश मांग के तुमने मुझे भी फंसाया है। मैं यहाँ तुम्हें और वो बिन को एक करने आया हूँ। मैं एक एंजल हूँ, अभी ये मेरी ड्यूटी है। अटांग पटांग बातें सुन के सनवू सोच में पड़ जाती है, पर तभी एंजल अपने असली रूप में जलवा दिखाता है, जिसके बाद सनवू बेहोश हो जाती है। एंजल परेशान है क्योंकि ये लड़की बिलीव नहीं कर रही उसकी बातों पे। शाम को दोनों वॉक कर रहे होते हैं। एंजल सनवू को उसकी सारी राज की बातें बताता है, लेकिन फिर भी ना समझ लड़की बिलीव नहीं करती।
ये देख एंजल जाके रोड के बीच खड़ा होता है। कार उसे कुछ नहीं कर पाती। सनवू को आखिरकार यकीन आता है। एंजल आबरा का डाबरा कह के सनवू को ब्यूटीफुल बना देता है। मिशन मिलाप शुरू हो जाता है। नेक्स्ट डे एंजल चुटकी बजा के उसके ऑफिस में काम काज शुरू करता है, जहां सनवू और वोबिन ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं। सनवू एक और कोशिश करती है वोबिन के करीब आने की, पर वो अब तक ऐसा ही है, चेंज नहीं हुआ। लेकिन एंजल बहाने से दोनों को अपने साथ ले जाता है ताकि दोनों पास आएं। तीनों कार में जा रहे होते हैं, पर बीच रास्ते में एक्सीडेंटली सनवू के हाथ से कोल्ड ड्रिंक वोबिन के कपड़ों पे गिरती है, जिसके बाद वो भड़क जाता है और वापस घर जाना चाहता है। पर परेशान एंजल चुटकी बजा के वोबिन का मोबाइल और कार जाम करता है ताकि दोनों एक दूसरे से बातें करें। पर भोली सनवू अपने आप को गिल्टी समझ के घर वापस भागती है। एंजल चैंग का प्लान फ्लॉप होता है। घर पहुंच के एंजल सनवू को डांटता है और कहता है कि तुमने मौका गवा दिया। सनवू शर्मीली लड़की है, वो एंजल का कहना नहीं मान रही है। रूम में मौजूद बुक शेल्फ सनवू पे एक्सीडेंटली गिरने वाला होता है, पर सही टाइम पे एंजल उसे सेव करता है और बदले में उससे प्रॉमिस लेता है कि आइंदा वो उसकी रिस्पेक्ट करेगी। दोनों एक दूसरे को देखते हैं। उसके बाद एक दिन ऑफिस में बॉस को पता चलता है कि आउट ऑफ कंट्री से एक स्पेशल गेस्ट आ रहा है, पर कोई उसे लेने नहीं गया एयरपोर्ट। एंजल यही चाहता है। प्लान के मुताबिक सन वो उन गेस्ट को एयरपोर्ट से ले आती है और उन्हें अच्छा खाना सर्व करती है। इसी वजह से वो बिन बॉस के डांट से बचता है और उसकी जॉब भी नहीं जाती। नेक्स्ट डे वो बिन सनवू से प्यार से पेश आता है और उसे डिनर के लिए इनवाइट भी करता है। सनवू की खुशी देखने वाली है, पर पता नहीं क्यों एंजल खुश नहीं है। सब कुछ उसने किया पर अब वो अच्छा फील नहीं कर रहा है। अगली रात सनवू तैयार श्यार होके पहुंच जाती है वो बिन से मिलने। एंजल भी उसके साथ है। सनवू उसे वापस जाने को कहती है क्योंकि उसे डर है कि कहीं इसकी वजह से कुछ बुरा ना हो जाए। पर एंजल कहता है कि मेरे साथ चलो, तुम्हें आज मेरी ज़रूरत पड़ेगी। जब दोनों वहां पहुंचते हैं तो वो बिन एंजल को देख थोड़ा टेंस होता है, पर एंजल सच्चाई बताता है, पर वो बिन बिलीव नहीं करता। एंजल सनवू की आंखें खोलने की बहुत कोशिश करता है क्योंकि वो जानता है कि आगे चल के वो बिन इस मासूम लड़की को धोखा देगा। प्रॉमिस के मुताबिक एंजल वहां से चला जाता है।
वो बिन अपनी सफाई देता है, पर शायद सनवू को एहसास हो चुका है कि एंजल सही कह रहा था। वो बिन सनवू को रिंग गिफ्ट करता है, पर हम देखते हैं कि सनवू खुश नहीं हुई क्योंकि अब उसकी फीलिंग ख़त्म हो गई है। वहीं पास मौजूद एंजल सनवू को लेकर फिक्रमंद है क्योंकि वो उसे लाइक करता है, पर अब तक वो कह नहीं पाया है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि वो बिन आके एंजल को थप्पड़ दे मारता है। वो एंजल से लड़ाई शुरू करता है, पर एट the and वो जाके पानी में गिरता है। सनवू वहीं पहुंच जाती है और एंजल को उसे सेव करने को कहती है, पर एंजल कहता है कि मुझे स्विम करना नहीं आता। सनवू बिना सोचे समझे उसे भी पानी में फेंक देती है। एंजल स्विम नहीं कर पाता। सनवू सोच में पड़ जाती है, पर आखिरकार उसे समझ आता है कि वो एंजल ही है जो उससे सच्चा प्यार करता है। वो उसे वो बिन से ज़्यादा इज्जत देता है। एहसास होने पे सनवू पानी में जंप करती है ताकि वो एंजल चेंग को सेव कर पाए। काफ़ी कोशिश के बाद वो उसे पानी से निकालती है, पर एंजल बेहोश है। सनवू उसे कहती है कि मैंने वो बिन को रिंग वापस कर दिया है, प्लीज़ तुम मुझे छोड़ के मत जाओ, मैं विश मांगती हूँ कि मैं तुम्हारी जगह मर जाऊँ। सनवू के आंसू नहीं रुकते, लेकिन खुशकिस्मती से एंजल होश में आता है और पहले जैसा हो जाता है। दोनों गले मिलते हैं। बाद में दोनों प्यार भरी बातें करते हैं, पर कहानी में अभी ट्विस्ट है क्योंकि एंजल को वापस अपनी दुनिया में जाना है। सनवू कुछ नहीं कर सकती है। एंजल जाने से पहले उसे I love you कहता है और ये भी कहता है कि मेरा वेट ज़रूर करना, मैं एक दिन वापस आऊँगा तुम्हारे लिए। थोड़ी देर बाद एंजल वहाँ से गायब हो जाता है। सनवू को सच्चा प्यार तो मिला, पर इंस्टॉलमेंट वाला, क्योंकि अब उसे इंतज़ार करना पड़ेगा। टाइम गुजरता है, सनवू को हर एक दिन एंजल की याद सताती है। काफ़ी टाइम बाद एक जगह एंजल और वो दोबारा से मिलते हैं। सनवू उसे देख हैप्पी फील करती है। दोनों मिलते हैं और इसी के साथ ये स्टोरी यहीं ख़त्म हो जाती है। Thank you so much for watching. Please subscribe for more videos.